हेलो my dear student, तो कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बढ़िया होंगे और सही से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम एक कविता के थ्रू आपको english लिखना सिखाएंगे, ठीक है ना। आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं कविता, हम english में कैसे लिखेंगे ये सीखेंगे, ठीक है ना। हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि व्हाट्सएप हो गया और अदर कोई भी प्लेटफॉर्म हो जहाँ पे हम लोग चैटिंग करते हैं, हम जिस तरीके से बात करते हैं तो वो कैसे लिखते हैं, बहुत को नहीं आता लिखने के लिए, सही से लिख नहीं पाते, हिंदी तो और डिफिकल्टी हो जाती है लिखने में, तो हम जनरली रोमन english में लिख के बात कर लेते हैं, ठीक है ना। तो वो सीखने के लिए आपको छोटे छोटे सेंटेंस को english में लिखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि हम कैसे लिखते हैं, ठीक है ना। तो आज इस वीडियो में बस वही सीखने वाले हैं, तो इस वीडियो को कंप्लीट आप जरूर देखें। चलिए शुरू कर। कविता है कि मैं नेहरू चाचा बन जाऊँ, ठीक है ना। तो कैसे लिखेंगे इसको, क्या लिखा है, अम्मा मुझको टोपी सिला दो। तो अ के लिए क्या लिखते हैं, अ के लिए लिखते हैं हम ए, ठीक है ना, ए लिखते हैं। ए से क्या होता है, अ होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक तो आधा एम है, फिर पूरा एम है, सॉरी एक तो आधा म है, फिर पूरा म है, म संयुक्त है तो फिर आकार लगा हुआ है तो अम्मा। तो इसके लिए हम डबल एम लिखेंगे, ए डबल एम, और आकार के लिए क्या लिखते हैं, ए, अम्मा, ए डबल एम ए, अम्मा मुझको। म के लिए एम, क्योंकि एम से म होता है, एम, और यहाँ पे छोटी ऊ की मात्रा है तो इसके लिए हम यू लिखेंगे, एम यू, और जे एच से होता है झ, तो एम यू जे एच से झ, के ओ। अब आपका कहना होगा सर यहाँ पे झ के और क के बीच में तो कोई मात्रा नहीं है, तो फिर आप यहाँ पे ए क्यों नहीं लगाते। देखिए झ हम पूरा झ में जैसे सीधा झ बोलते हैं, मुझको, मुझको, यानी कि झ में पूरा साउंड नहीं ले रहे हैं, अ का साउंड नहीं ले रहे हैं, इसलिए हम जे एच ही लिख रहे हैं। अगर पूरा साउंड लेते तो जे एच ए लिखते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे एम यू जे एच और क के लिए के और औकार के लिए क्या लिखेंगे, ओ, मुझको, M U J H K O, मुझको। टोपी, ट के लिए क्या लिखते हैं, टी, और औकार के लिए ओ लिखते हैं, टी ओ, और पी से प हो जाएगा। और दीर्घिकार के लिए बड़ी ई के मात्रा के लिए हम डबल ई लिखते हैं या फिर आई भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो टी ओ पी आई ही हम लिख देते हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे टी ओ पी आई, टोपी सिला दो। एस और छोटी ई मात्रा, छोटी ई की मात्रा के लिए आई लिखेंगे, एस आई, और ल के लिए एल ए, आकार के लिए ए सिला डी ओ दो, ठीक है ना, डी और ओकार की मात्रा के लिए ओ सिला दो, यानी अम्मा मुझको टोपी सिला दो, ठीक है। उसके बाद है पैरों में चप्पल पहना दो, ठीक, पैरों में चप्पल पहना दो। अब प के लिए क्या लिखेंगे, पी, ठीक है ना। और ऐकार के लिए तो इसके लिए हम ए आई लिखते हैं, पी ए आई, र के लिए आर और औकार के लिए ओ। तो यहाँ पे हम अनुस्वार भी लगा हुआ है तो हम यहाँ पे ए एन ओ लिखेंगे, ठीक है ना।
पैरों, ठीक है ना, पैरों में, में के लिए कैसे लिखेंगे, तो एम से म होगा, ठीक है, ई से होता है एकार, ठीक है ना, एम ए नहीं होगा दोस्तों, आई होगा, ठीक है ना, एम ई I N में चप्पल, च के लिए सी एच लिखते हैं, सी एच से क्या होगा, च। अब यहाँ पे डबल प है तो उसके लिए हम डबल पी देंगे, सी एच पहले ए देंगे, सॉरी दोस्तों यहाँ पे से पहले ए देंगे, C H A double P A L, चप्पल पहना दो, पहना दो, पी ए एच पह एन ए ना, पहना डी ओ से दो, ठीक है ना, पैरों में चप्पल पहना दो, ओके। उसके बाद और कोट में फूल लगा दो, और किसे लिखेंगे, ए यू आर और ए यू आर और कोट, क के लिए हम क्या लिखते हैं, के, के लिखेंगे, औकार के लिए ओ और ट के लिए टी, ठीक है ना, क के लिए के और बड़ी ओ कार के लिए क्या लिखते हैं, ओ, और ट के लिए टी। कोट में एम ई I N में फूल, पी एच से होता है फ, और यहाँ पे है बड़ी ओ की मात्रा, तो इसके लिए हम डबल ओ का प्रयोग करेंगे, डबल ओ एल फूल लगा, एल जी ए लगा, डी ओ दो, लगा दो, ठीक है ना। यहाँ ल के बाद मैंने ए क्यों नहीं लगाया, क्योंकि ल कहने में अ का साउंड नहीं आ रहा है, ल लगा, ठीक है ना, तो एल जी ए, ठीक है ना, अगर लागा होता तो एल ए जी ए हो जाएगा, अगर हम एल ए लगा देंगे तो लागा हो जाएगा, ठीक है ना। तो ल कहने में पूरा ल अ का साउंड नहीं आ रहा है, आधा लो बोल रहे हैं, ल, ठीक है ना, लगा दो, ठीक है। उसके बाद है देश प्रेम के पाठ पढ़ा, पढ़ा दो, देश तो डी से द हो जाएगा, एक आर के लिए ई लिखते हैं, डी और तालम सौ के लिए एस एच, देश प्रेम, पी प्रसंजुक है तो आर लिखेंगे यहाँ पे, पी आर, एक आर के लिए ई और म के लिए एम, प्रेम के, के ई से हो जाएगा के, प्रेम के पाठ, तो प के लिए पी, आकार के लिए ए लिखेंगे और ठ के लिए टी एच, प्रेम, देश प्रेम के पाठ पढ़ा, पी डी एच ए पढ़ा, डी ओ से दो, पढ़ा दो, ठीक है, देश प्रेम के पाठ पढ़ा दो। उसके बाद है मन में अच्छे भाव जगा दो, मन एम ए एन मन में, एम ई आई एन मन में अच्छे, ए, ठीक है ना, ए सी एच से हो जाएगा च, और छ के लिए क्या लिखते हैं? ए सी डबल एच, और एक आर के लिए ए, अच्छे भाव। बी एच से क्या हो जाएगा? भ ए वी, भाव जगा दो, तो ज के लिए जे जी ए जगा डी ओ दो, जगा दो, मन में अच्छे भाव जगा दो। उसके बाद सब बच्चों पर प्यार लुटाऊं, एस ए बी सब बच्चों, B A C H C H O बच्चों पर, पी ए आर पर प्यार, पी वाई ए आर प्यार लुटाऊं, एल यू टी ए, अब इसके लिए क्या लिखते हैं? यू, ठीक है ना, लुटाऊं। मैं नेहरू चाचा बन जाऊं, एम ई आई एन, मैं नेहरू कैसे लिखेंगे? तो एन एक आर के लिए ई लिखेंगे, एच ने आर यू नेहरू चाचा, C H A C H A चाचा, बी ए एन बन जाऊं, ठीक है ना, जे ए एन यहाँ पे A N sorry J A U हो जाएगा, एन नहीं होगा, जे ए यू जाओ, ठीक है, मैं नेहरू चाचा बन जाऊँ, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम हिंदी को रोमन english में ऐसे लिखते हैं, ठीक है ना। तो, तो I think आपने कुछ ना कुछ तो ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों से शेयर करें और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। हमारे इस चैनल पे पहले दफ़ा आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलता रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, thank you so much. और दोस्तों ज़रूर शेयर करें क्योंकि सपोर्ट नहीं मिलता आप लोग का, इतना अच्छा से वीडियो बनाते हैं फिर भी व्यूज़ बहुत कम ही आता है, तो आपका सपोर्ट की ज़रूरत है। Okay, thank you.